इस Sardhar swaminarayan मंदिर मूर्ति प्रतिष्ठा महोत्सव में हम सब यहाँ पे आठ आठ दिन से इस भक्तिमय वातावरण में जो आनंद की हेली में सब सम्मिलित हुए हैं, उसमें आज इस उत्सव की शोभा बढ़ाने के लिए हमारे गुजरात के परम आदरणीय गवर्नर श्री आचार्य देवव्रत जी पधारे हैं। और हम सब जानते हैं कि आचार्य देवव्रत जी का जो कार्य है वो समाज कल्याण, समाज उत्थान और किसानों को जीवन में कैसे प्रगति आई उसके वो निरंतर प्रयास करते रहते हैं। और ऐसा जो यज्ञ गुजरात में आके भी हम सब लोग गुजरात के भाग्यशाली लोग हैं कि ऐसे राजपुरुष हमें मिले हैं। ऐसे हमारे परम आदरणीय श्री आचार्य देवव्रत जी इस मंच पे उपस्थित कि जिन्होंने हमारे आचार्य महाराज कि जिन्होंने 2003 में श्री वडताल पीठाधिपति बनके आचार्य पद का जो ग्रहण किया, उसके बाद हमारे संप्रदाय में इतनी प्रगति हम देख रहे हैं। धर्म क्षेत्र के कार्य हो, सामाजिक क्षेत्र के कार्य हो, शैक्षणिक क्षेत्र के कार्य हो, ऐसे सब कार्यों का अविरत यज्ञ प्रवाहित हुआ है, जिनकी प्रेरणा से, जिनके मार्गदर्शन से और जिनके पवित्र जीवन से ऐसे हमारे आचार्य महाराज श्री राकेश प्रसाद जी महाराज एवं व्यासपीठ पे विराजित svg गुरुकुल के गुरुस्थान पे विराजित पूज्य माधवप्रियदास जी स्वामी एवं दोनों आचार्य महाराज पूज्य नौतम प्रकाश दास जी स्वामी एवं सर्वे संतगण। और यहाँ पे मैं यहाँ पे आज उपस्थित हूँ गवर्नर साहब के साथ, तो मैं ज़रूर बताऊँगा कि सर आचार्य महाराज ने जैसे ही यहाँ पे पदग्रहण संभाला, उसके बाद इस swaminarayan संप्रदाय में महाराज श्री के हस्त से 800 संत दीक्षित हुए हैं और वो सब भगवाधारी संत पूरे समाज कल्याण के कार्य में लगे हुए हैं अविरत। और आज हम जो स्थान में उपस्थित है, जो मंदिर के प्रणेता और आर्षद्रष्टा पूज्य नित्य स्वरूपदास जी स्वामी कि जिनका अथाग प्रयत्नों से मैं जरूर कहूँगा कि ये 2 साल नहीं लेकिन पिछले 2 डेकेड से Nityswarupswami जी ने पूरे गांव-गांव में घूम के हिंदू संस्कृति के रक्षक ऐसे काफ़ी हरि मंदिरों के निर्माण किए हैं। युवाओं को कैसे हमारे हिंदी संस्कृति से जुड़े रखे और कैसे युवाओं का जीवन धर्ममय और राष्ट्र सेवा में, समाज सेवा में लगा रहे, ऐसे सब प्रयास किए हैं। ऐसे Sardhar धाम के मार्गदर्शक पूज्य नित्य स्वरूपदास जी स्वामी सर, आज ये जो Sardhar उत्सव यहाँ पे है, इतना सारा जन समुदाय आप देख रहे हैं, वो सब बहुत बड़ा समाज सेवा का यहाँ पे कार्य हुआ है। और मैं ज़रूर बताऊंगा कि मैं यहाँ पे जो 2000 विद्यार्थियों का यहाँ पे छात्रावास निःशुल्क शुरू होने वाला है, उसमें भी पूज्य Nityswarupswami की प्रेरणा से ये कार्य होने वाला है। आज के ज़माने में हम जब काफ़ी कठिनाइयों में से गुजर रहे, आज की युवा धन को, युवा पीढ़ियों को कैसे सच्चे मार्ग पे लाया जाए, उसके लिए एक हमारे ये डिजिटल युग में एक बहुत बड़ा चैलेंज खड़ा हुआ है। तब ऐसे सब जो कार्य है धर्म क्षेत्र के और समाज क्षेत्र के, वही युवा पीढ़ियों को हमारी हिंदी संस्क-, हिंदू संस्कृतियों के मुख्य प्रवाह में रक्षित कर कर बचा पाएंगे हम युवा धन को। और मेरा थोड़ा मैं गुजराती में बोलना चाहूँगा। હું રાજકોટ ગુરુકુલનો વિદ્યાર્થી છું, એટલે હું જાણું છું કે ગુરુકુલોનું શું મહત્ત્વ છે. અમારા ગુરુદેવ શાસ્ત્રીજી મહારાજ કહેતા કે જો આપણે ભગવાનના ભક્ત હોઈએ, swaminarayan ના હોઈએ, તો ભગવાનના ભક્તને કોઈ દિવસ ખોટું અભિમાન એના હૃદયમાં ન હોય. અને ભગવાનના ભક્ત અને સંતોની એની અંતઃકરણને અને ઇન્દ્રિયોની બધી જ ક્રિયાઓ સમાજ અને જગતના કલ્યાણના અર્થે ને બીજાનું કેમ ભલું થાય એના માર્ગે હોવી જોઈએ. तो आज, आज सर मैं और भी बताना चाहूँगा कि आज मैं जो भी हूँ वो गुरुकुल में पढ़ा हूँ, इसके लिए आज हूँ, जो भी स्थान पे हूँ, जो भी मेरी प्रगति है, गुरुकुल का जो शिक्षण मुझे मिला है उसकी वजह से है। और दूसरी बात कि अगर हम आज की युवा पीढ़ियों को संस्कृत नहीं करेंगे तो हम देख रहे हैं कि हम जन्म से तो सब हिंदू है, मैं बार-बार सब जगह पे बोलता हूँ और वो मेरे हृदय में वो विचार हमेशा उठते रहते हैं कि हम जन्म से तो हिंदू है, लेकिन कर्म से कितने हिंदू हैं हम, क्योंकि हम कर्म से हमारी दैनिक क्रियाओं में से भटक गए हैं। एक रोबोट की तरह आज हमारा जीवन डिजिटल युग में बनता जा रहा है। तब हम ये सब संतों के सानिध्य में अगर उसके पास रहकर अगर संस्कृत नहीं हुए तो हम भटक जाएंगे। ज़्यादा वक्त नहीं दूंगा क्योंकि वक्त की पाबंदी है। आप यहाँ पे पधारे हैं, बड़े संत लोग भी यहाँ पे है उपस्थित मंच पे, उनके आशीर्वाद सब लोग ग्रहण करेंगे और आपका प्रेरणादायी सब विचार इस मंच को मिले उसका मैं जरूर आग्रह रखूंगा, क्योंकि कल पूरे भारतवर्ष ने देखा है कि आपने जो सेवा यज्ञ हरियाणा और हिमाचल प्रदेश में से प्रवर्तन किया था, उसका सेवा यज्ञ यहाँ पे गुजरात में भी आपने जो शुरू रखा, उसके फलस्वरूप कल का जो आपका आनंद का प्रोग्राम था पूरे भारत के कृषि वैज्ञानिकों का, उसमें जो प्रधानमंत्री की, प्रधानमंत्री का जो संबोधन था, उसमें भी प्रधानमंत्री ने प्राकृतिक कृषि के बारे में कितना जोर देके पूरे देश में एक जन आंदोलन बनाने की सबको आग्रह किया है। वही दर्शाता है कि आपका इतने सालों का जो अथाग प्रयत्न निस्वार्थ भाव से आपने किया है, उसके फलश्रुति कल पूरे राष्ट्र ने देखा है। और ऐसा सेवा यज्ञ निस्वार्थ भाव का आपका अविरत चलता रहे, ऐसी मेरे हृदय से मैं शुभकामना और आपका खूब खूब अभिवादन करता हूं कि आपके बिजी शेड्यूल के अंदर भी आपने इस उत्सव में संतों का आमंत्रण को मान देते हुए स्वीकारा और आप यहाँ पे आपकी पावन उपस्थिति में पधारे, वो हम सब लोगों को बहुत प्रेरित करेगा। आपका बहुत बहुत मैं हृदय से अभिवादन करता हूँ। Thank you. जय swaminarayan, जय हिंद।
अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो लाइक करें और शेयर करना मत भूलिए। सब्सक्राइब करें Sardharkatha चैनल को और बेल आइकॉन पर क्लिक करना मत भूलिए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले पाने के लिए।